इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ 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 क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे चलती जहां पब्लिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहंगा पढ़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है झालों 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 के लिए हानिका झालों के लिएbit झालों के लिए ट्राव झालों के लिए एंकारक है प्यूज़ झाल श्री राम जानकी की जै हो, अवधेश सियापत की जै हो स्वागत महे राम राज दाता दर्मराज के तुम निर्माता, पावन जीवन कर दो हमारा हावद पुरी में स्निह बरसाओ, बैभव शान्ती और सुख लाओ, प्रेम सुधा बरसाओ, दाता श्री राम जानकी की जयो, आवदेश से आपद की जयो, स्वागता मेरा मेरा जलाता राम राज नायक का सागत गूझ रहा जन जन में, चारो वेद गुण गान कर रहे सुख लाएं जीवन में नायनीत का पवन बहरहा गूझ रहा है गगन में, चहू और आनन नहीं आनन है हमारे आगन में राज मोकुट की जोती चमकती करती है ये बंदन, सुय वंश का सिंहासन भी करता है अभिननन राज लक्ष्मी चरन चूम कर राम तुम्हे विर्दाएं श्री राम जान की की जैओ, आवदेश सियापत की जैओ, स्वागतम हे राम राज दादा श्री राम जान की की जैओ, आवदेश सियापत की जैओ, स्वागतम हे राम राज दादा गौंज रही आकाश के बानि, राम राज सुक दादा सागर की लहरे कहती है राम है सब के थाता ये बाशान कह रहे है जैसे राम दरशो तायक है राम राज में प्रजान आयकी बनी पालक है राम मंत्र तारक है शक्ति मुक्ति दायक है राम नाम का अम्रित पावन राम का किर्थन आनंद गायन राम ही रक्षक तीन लोक के राम ही तारक पालक श्री राम जान की की जैहो अब देश सियापत की जैहो स्वागतम है राम राज दाता श्री राम जान की की जैहो अब देश सियापत की जैहो स्वागतम है राम राज दाता मंगल में हो सुखदाता धर्मराज के हो निर्माता पावन जीवन कर दो हमारा अब दो पुली में से बरसाओ भर्भर शांती और सुखलाओ प्रेम सुदा बरसाओ नाता श्री राम जान की की जैहो अब देश सियापत की जैहो स्वागतम है राम राज दाता यह तुम्हारे वंश के इष्ट देव सूर्य भगवान है रग वंश के जनमदाता को प्रणाम कीजिए और नतमस्तक होकर आभार प्रगट कीजिए सप्ताश्वरतमारूधं प्रचंडं कश्यपात्मजं श्वेत पद्मधरं देवं तंसूर्यं प्रणामाम्यां गुरुदेव वशिष्ठ आपने जो मुझे रगवंश का भार्सोंपा है उसे मैं निष्ठा पूर्वक निभाऊंगा राम का प्रणाम स्विकार हो देर गायुष्मान भावा पत्र प्राप्टिक अश्रिवते तीए ग्राहिं चैनलों चैनल आज से 14 वर्ष पूर्व स्वयम महराज दश्रत ने तुम्हारे राज्या विशेग का विचार किया था जो आज साकार हो रहा है आज ये कलपना 14 वर्ष के पश्चात संपूर्ण होगी यह संयोग प्रभू के आशिरवाद से संपन्ध हो रहा है साधारण रूप में राजा जब सत्ता संभालता है तो मुखुट के धारण होने पर ही राज्या भिशेग के पश्चात ही वह संपूर्ण राज्य का अधिकारी बन पाता है अब समय आ गया है कि सत्ता के उत्तर अधिकारी की परिभाशा को विस्तार से मैं बता दूँ जो रावन और रावन जैसे राक्षसों की समाप्ती उन्हें दंड दे कर करे धर्मानुसार वो तत्पर हो सही उत्तरदाई वही व्यक्ति बन सकता है नाही प्रजा पर कभी अत् अब मेरा प्रस्ताव है जेक्षवाकु वंच के कुल्डीपत रगु महाराज के प्रपौत्र अजा महाराज के पौत्र और दश्रत महाराज के सुपुत्र श्री राम चंद्र आयुध्या समराज्य के भार को समाले इसे इश्वर का आशिरवाद मान कर राच्चन वाच्चं फ्राच्चं फई्राच्चं वाने से नम्ञ आति कंशा राम चारपूकी ada ur even पार पुकी यहो सीता भरत लक्षमन शत्रोगन आंजनिये आप सभी को राम का वंदन जल वायू अगनी शीत अंधकार प्रकाश इसके अधिकारी सभी होंगे ये शपत लेता हूँ कि मैं धर्म पूर्वक और पूरी निष्ठा से सम्पूरुन सामराज्य की सेवा करूँगा जिस प्रकार इश्वर की करता हूँ हे प्रजाजनों आपने मुझे चुना है आपके विश्वास कमान मैं रखूँगा और एक राजा को स्वयम का सुख सर्वोपर ही होता है ऐसा ना सोचें अधिकार सिंगासन पर बैठने का उसे मिला है तो स्वयम के सुख के लिए नहीं राजा का तो सही अर्थ है कि प्रजा को सुख संतोश और समाधान प्रदान करना यही सीखा है मैंने कि पूर्वजों के बनाएं पत पर ही चलना है सांसारिक और कोटुम्ब के सुखों से उपर रहेगा मेरी प्रजा का सुख मैं राज्य की संपत्ति को अपना ना समझ कर प्रबंधक बन कर संभालूँगा राम राज्य यानि राम द्वारा प्रजा की सम्रिध्धी ऐसा राम राज्य मुझे निर्मान करना होगा धन्यवाद यह के वह अजिते प्रभूच ज्यवाद निक्वियि आरेवाद ज्ययिवाद मंगल हो राम चंत्र मंगल गुर्धा मंगल करोणा निधान महा मंगल हो जामन कि मन मंदृ लिवास मंगल हो जार किमन मंदर निवास मंगल हो सर्वजन्वन्दन विधास शय मंगल हो नित्य शुभ मंगल हो शय मंगल हो नित्य शुभ मंगल हो मंगलं को सैल्द्राय, महनेय गुनात्मने, चक्रवर्थि तनूजाय, सार्वभोमाय, मंगलं, मंगलं, है रामचंद्रप्रभु, श्री प्रम ब्रम्ह के आशिरवाद, नारद मुनी के पून सायोग से, वालमी की रचित श्रीमद रामायन काबिर जना, अब समाप्त हो गई है प्रभु, पाप और पापियों से उद्धार पवित्र पदों से मिलेगा, इस राम कथा को समस्त जन ज करे, समाप्त हो गई, यानि कथा समाप्त, सच में अद्भुत थी, अच्छा होता अगर आगे भी एक कथा होती, इसके आगे, सत्यवचन बच्चों, प्रभु राम की कथा एक बार सुनो तो तु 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 नहीं हो पाती, इस कथा में, यदे सुख है त तु दुख की छाया भी है, दुरभाग के पूल उन चौदाव वर्षों का अनुभो किया सीता और राम ने, अंततर सुख की वर्षा का समया पहुचा, कथा समाप्त हुई, यानि आज के पश्चात सुख ही सुख है, ओहो, क्या दुख के बिना कथा अधुरी होती है, नही सुननी हमें ऐसी कथा, कथा सुननी का सुख सीता राम प्रभू के कश्चो के समक्ष तुच्छ है, अनुचित है, हम निरने कैसे करेंगे की भविष्य में कब क्या होगा, ये लीला तो राम की है वही जाने, कथा के अंदर सुख दुख का समावेश और निरने करने वाला भ सुर्या वन्षिष प्रभू ने चंद्रा बनाया मस्तक पर आज मेरी प्रभू उदार है या या फिर या कोई विचित्र ही विचार है शंका है क्या विचित्र तुम्हें शोबते नहीं प्रिये, देखो कटी में लिप्टाईया भूशन ये जो तुमने पहना है ये क्या कोई नया भूशन है प्रेम मेलन में अमरित बरसे राम पधार सितामन में मोन मधुर है शन शन पावन प्रिती की घन छाया में सूर्य चंद्र है साक्षी प्रेम की धन गोंजे राम का निमंत्रन सीता राम पुकारे मोन की भाशा मेलों में बोले चंद्रन सौरब फैले जीवन में राम जान की प्रेम अमर है इनका बंधन तूट है स्री राम ग्ञान का सागर है सीता सरिता पावन है स्री राम सुधाकर है सीता चाननी है क्या माता जी को पता है ये? सीता चाननी है ये बिरोनों का ये मिनन दिव्य है सम्धन जी अब गर्वती वद्वों की गोदभराय की बेला आ गई है और हमारे पुरोहित्तों ने तो शुप बेला का महूरत भी सुझा लिया है जो आपके आशिरवाद के साथ हमें अनुमती भी मिल जाए तो सीता, और्मिला, मांडवी, शुतकिर्थी को हम अपने साथ ले जाएं इस बेला पर संधी जी अनुमती की क्या विशक्ता, परंपरा अनुसार पहले बच्चे का जन तो मै के में ही होता है, यह अधिकार है आपका दीदी ने तो हां कर दी, पर पतियों के विचार भी तो जानने चाहिए, क्या विचार है राम जवाई जी तो अभी चुपचाब हैं, माना आप जवाई हो हमारे, पर अयोध्या की तो बेटे हो राम, आप विराजिये माता श्री, अयोध्या के बागडोर हाथों में है, पर माता पूज्य नहीं है, माता के समक्ष तो मेरे अस्तित्व का कोई अर्थ ही नहीं अध्भुत, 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 ऐसे विचार तो राम के मुक्ष से ही सुने जा सकते हैं, पुत्रियों मेरे पास आओ, आप दो तुम सब चलने के लिए तयार हो जाओ, ठीक है, सबके ही मुख पर एक चमक उभर आई है, घर जाने की बात सुनकर, महराज, जवाए बाभू, महराज तो दर्बार और दर्बारियों के संबोधन हे तु है ये शब्द, यहाँ पर आप मुझे, यदि पिता बोलेंगे तो इस बात से बेटी जान की आनन्द विभोर हो उठेगी, शमा परार्थी हूँ, राज दर्बार से दूत अभी-अभी संदेश लाया है, मुझे प्रस्थान करना है, राज दर्बार से? तो तुरंत जाए, राज धर्म हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है, ठीक है, ठीक है, राजा राम चुकी दर्बार जा चुके हैं, तो अब महारानी सीता देवी से उनका निर्णे सुनना होगा, बेटिया पिहर के नाम से ही खुशी से जूम जाती है, पता है, क्यों बोलती हो ऐसा, इस बात का कोई विपरित दर्थ लगा ले तो, यह मुझसे नहीं हो सकता अपिता, श्री, मैं, मैं नहीं जा सकती, हाँ, तो मेरी बड़ी बेटी सीता, पहिर के समारों में सम्मिलित नहीं हो पाएगी, पती को अकेला छोड़ना इसे स्विकार नहीं, सच बात कही है ये तो, सच सच ही होता है, ऐसा पहले भी हो चुका है, जब पती को अकेला छोड़ा नहीं, साथ निभाया पती का और यातनाय भी सही जंगल की, सत्य बोला आपने, अब हम प्रसुती को उस दुख का पुना कारण बनाएं ये उचित नहीं, अनुचित होगा यदि सीता की इच्छा के विरुद्ध गए तो, इसका तो मन से सम्मान करूंगा मैं, तुम्हारे पिता के लिए ये दुख का कारण था, किन्तु सब प्रसन नहीं यहाँ पर, अधिक आनन्द मुझे हो रहा है, ये तो उपहार में आया है, मन चाहा कोई, वर मांगो, मांगो? मैं क्यों मांगो, मुझे आवश्यक्ता नहीं. अच्छा, तुम चकित क्यों हो गई हो? वर्दान की पीछे भय है, हमारे पिताश्री ने दुख उठाये, उसका कारण अब वर्दान ही था. सत्य है, यही तो कारण बना, वनवास का और रावन का वद्ध हुआ, यही वर्दान, धर्म विजय बना और संसार ने शान्ति का और सम्रिध्धि का भी आनंद लिया. ठीक है, ठीक है, इस शुभावसर का लाब उठाते हुए, ये तो बताओ क्या दूँ? प्रभू, इस समय इच्छा पूलन हो, ये असंभव है मेरे विचार में. संदेह क्यों, ये बताओ, तुम्हारी इच्छा पूर्ती कब नहीं की हमने, कहो भी. ये जो इच्छा है किवल, मुझ तक सिमित नहीं. मेरी पुझा तो रगोवण्ष के भावी राज कुमार से जुड़ी है. संपन्यता और सुक्से भी, ये मुनीचनों की पत्नियों के आशिर्वात से संभव है. तो फिर से आपको वन में जाना है. यहीं, राजभावन में वही भव्य आयोजन यदी धुमधाम से आयोजित हो पाए, तो फिर वहाँ जाना आवश्यक तो नहीं. जाने के विशय पर परिवारजनों की स्वीकृतिया संभव है. जानती हूँ, कठीन तो है मेरी इच्छा का पूरा होना. करेंगे पूरी. तुम्हारी प्रसूती से पहले जाने की इच्छा है. ऐसा विचार है, तो हमें कुछ सोचना होगा कि कैसे तुम वहाँ जाओ और तुरंत लौट कर वापसाओ. ऐसा है तो फिर कल ही हमें… कल ही? हिरन जैसा वेग तो ना दिखाओ. समझा. हिरन के नाम से भैभीत हो गई ना? ये मायावी हिरन नहीं है. ये तो प्यारा है. तामबुल तो ले. धर्म घंटा. घंटा इस समय बजा सब ठीक तो है, ना? आपदा कभी बताकर नहीं आते प्रिये. प्रते दिन कोई आपदा रहती ही है. कर्तव्य. राजा का वही तो होता है कि अपनी प्रजा का सुख दुख समझे. दामपत्य से भी तो कर्तव्य जुड़ा है. दामपत्य कर्तव्य से जुड़ा है. ये मानता हूँ पर सेवा धर्म है मेरा. प्रानेश्वरी राम विवश है धर्म से जुड़ा जो है वचन में बन्धा हुआ दास रभू अयोध्या नगरी में आपका सिवक एक गुप्तचर हूँ नाम भद्र है मेरा ये गुप्तचर चारों दिशाओं की देखभाल करते हैं और प्रजा का कोई भी दुख सुख इन से छिपा नहीं है प्रभू पूरू में प्रभू पस्चिम में उत्तर में दक्षन में राम राज्य में प्रजा की कुछ समस्याएं है प्रभू प्रभू धनवान पुरुष धन बाटने के इच्छुक है पर उसे स्विखार करने वाला कोई नहीं वाता वरण में चारों और सुख ही सुख है वैद्य शालाय बंधोनी प्रारंभ हो चुकी है प्रभू यमदूत यहां व्यर्थ ही समय कमा रहे हैं इसे धर्म का अदोश बताते हुए लौट भी जाते हैं एरे मानेक और विभिन्य प्रकार के रत्न वनस्पती के समान यूहीं पड़े रहते हैं अतिश योक्ति को अब यहीं समाप्त किया जाए सच में प्रभू जिस दिश्शाम में सुनकर संतोश हुआ समाधान प्रजा के यदि मन में है तो भी गुप्तचरों आप सब किस अतरक्ता में कोई कमी नहीं होनी चाहिए यह मत भूलिए कि कष्ट और समस्यां इस समय देखकर नहीं आती भद्र नगर की भी जानकारी दो ना सब कुछ ठीक तो है मेरे भी यही विचार हैं जो इन सब के हैं हर और सुक्सम्रिधी का वातावरन है रामराज्य में कोई कष्ट और प्रजा इसकी तो कल्पना भी करती ही नहीं राज्य के सुरक्षा कर्मियों आप अपना कार्य यूही पूरी निष्ठा से करते रहिए आग्या महाप्रभू भद्र क्या कोई बात नहीं बात ऐसी कुछ भी नहीं प्रभू सबी सुरक्षित और आनंद पूर्वक हैं भद्र तनिक मेरी और देखो तुम्हारे आच्रन तथा भाव भंगेमा में कोई मेल नहीं ऐसा प्रतीत होता है कि कुछ छिपा रहे हो क्या बात है कहो तो सही तुम्हारे चेहरे की घवराट कुछ कह रही है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं प्रभू ठीक से मैं सो नहीं सका थाकान है असत्य यदी कहो और सत्य को छुपाओ तो वो घोर अपराध है ये सत्य कड़वा हो सकता है फिर भी कहो प्रभू प्रभू हाई मामाची मामाची मामी वापस आगई मामी वापस आगई आजा हाथ तो पकड़ो भाईया मेरी पत्नी ने एक बच्चे को जनन दिया है बच्चा पैदा हुए चार दिन बी चुके हैं इस प्रसंग का उत्सो नहीं मना सके इस बात का बुरा मतमान में आगे नहीं बढ़ना तांगे तोड़ दूगा कहा था पीहर जा रही हूं पुर्णी मा को गई और अमावस्या की बाद लोटी है यह क्या गोलमाल है इसमें गोलमाल कहां से हो गया बेहन को बच्चा हुआ है पता है ना मेरी माचुके बूड़ी है इसलिए उन्होंने पर कितना भारी दोश मड़ा है पतीने सोगन लेलो सोगन लेलो चाहे अपनी अम्मा की भी ऐसा कुछ नहीं था निर्दोश हो सच कह रहे हो अरे बेटा ठिपू पत्नी तेरी अगनी के समान पवित्र है हाथ पैर टूटेंगे तू निंदा ना कर अरे पागल इतना बड़ा दोश लगा है तूने ठिपा मत दोश लगा पत्नी के ऊपर शुप हो जाएं यह तो इसी योग्या है इसकी और से ही ऐसी पहल हुई होगी यह पता है मुझे मुझे बोली पीहर से कल ही लोट आउंगी लेकिन लोटी पंदरा दिनों बाद एक दो दिन भी नहीं पंदरा दि इसके न्याय का भरोसा है जो स्वयम दोशी है उससे कैसी है पिक्षा निंदा करेगा तो मर जाएगा भस्म तू अभी के अभी यहीं पर हो जाएगा भस्म हो जाओंगा धर्ती पर महान के ओल भाई है क्या साधारन व्यक्ति है जिसकी पत्नी पूर एक वर्ष पर लिए उसे समय योग्या भी नहीं है तुम मेरा फुत्र नहीं है बला ऐसे क्यो मार रहे हो मुझे तुम सटी आगे हो किन्तु मैंसा बहुं अपनो अपनी भार्या को प्रभू वो धोबी वहां पर एक मदरा पान की अग में पुरुष के समान प्रणाप कर रहा था गंभीरता पुरुवक आप इस बात को ना ले प्रभू मैंने जो सुना और देखा वही बताया चूकी जोर देकर पूछा जो था आपने प्रभू नहीं भद्र यह सब कुछ तुमने स्वयम सुना है तथा देखा है कोई है जी प्रभू लक्षमन भरत शत्रुगन को यहां पर तुरंत बुलाया जाए जो आग्या प्रभू भद्र अब तुम भी जा सकते हो प्रभू यह राजा की आग्या है कि इस विशह पर बोलोगा नहीं अब जाओ मैंने कहा जाओ हुझ है हुझ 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 है कर दो कर दो सीता सीता यह सामराब के छोड़ दूगा यह मुकट छोड़ दूगा यह सामराब के छोड़ दूगा यह सामराब के छोड़ दूगा सीता सीता लेलो यह मुकट मुट से सीता प्रभू सीता प्रभू सीता प्रभू सीता प्रभू सीते प्रभू सीते प्रभू सीते प्रभू स कि छोड़ दूंगा छोड़ दूंगा इस सिंगासन से मुक्त करो इस राच्य से मुक्त करो सीता मुझे दे दो सीते सीते भाया सीता माता यहीं पर है साथ में यह और सकुशल है कैसे सकुशल होगी लश्मट अब नहीं होने वाली यह सारा दोश मेरे भाग्यका है सीते सीते कोई भयानक भ्रांती है जो आपकी दुविधा का कारण बनी हुए यह कोई ब्रांती नहीं प हेव राताओं दोनों मेंसे एक, एक कोई सिंगासन का भार अपने कंधों पर ले लो, ऐसा हो जाएगा तो मुझे मुक्ति मिलेगी, इस कारागार से, सीथा मेरा जीवन है अलग, अलग होके नहीं जी पाऊंगा, अलग होने का कोई प्रश्णी नहीं है, ऐसा मत बूलिये, कु अश्व विचार के मन में उठ रहे हैं, देखिये, इस आवेश को छोड़े और शांत रहे, शांत कैसे रहूं, या तो सीथा का परित्याग करना है, नहीं तो सिंगासन मुझे छोड़ना है, भाईया, सीथा माता का परित्याग, कोई गंभीर बात है, हाँ ब्राता, बहुत गंभीर बात है, गोर से भी गोर लांचन हम पर लगा है, हमारा सूर्य वंच घने काले बादलों से घर गया है, हमारी प्रतिष्था कलंके थो गई, और धोल में जा मिली भाई, भाईया, भाईया, बहुत ये वात कैसे बता हूं, मिली आयोध्या में बसे पुरुष की जब अपनी ही भारिया चरित रहिल लगी तो घर से निकाल दिया, कारण पूछे जाने पर वो बोला, कि मैं इतना मूर्ख नहीं कि एक भरष्ट नारी को अपना हूं, जैसा कि राम ने अपनी भारिया सीता को अपनाया, जो कि पूरा वर्ष रावन के अभिता चुकी थी, पर उ ये दोष लगाने वाला कौन है वो व्यक्ति, उसकी चलती सांसे बंद कर जूँगा मैं, कल को यह और कहेगा किस किस सांसे बंद करोगे लक्षमर्ण, भाईया, सुनो, सच बात है या जूट, लेकिन प्रजा को तो विश्वास हो चुका होगा, जो भारिया ब्रष्ट है, उसको अपनाने की बात करेंगे तो कोई भी व्यक्ति, आगे नहीं बढ़ेगा उससे अपनाने को, सारे ही खड़े होंगे, सर जुकाय हुए मूर्ती बढ़े हुए लक्षमर्ण, अगनी परिक्षा द्वारा सिद्ध होई थी नपवित्रता, अगनी परिक्षा यहां नहीं लंका राज्य में हुए जिसका आभास यहां की प्रजा को नहीं, भारत, यह उनकी भावना और उनका निरने भी है, राजा तुदा से अपनी प्रजा का करतब्य से बन्धा हुए, प्रजा का विश्वास सथा निरने तो सर्वोग पर ही है, और नहीं इसका कोई दूसरा व तुम सब मुझे, राज्य बंधन से मुक्त करो, सीता चाहिए मुझे, सीता ही है मेरे प्राण, सीता के बिना तो राम अधूरा है, मैं जी नहीं सकूँगा, इतनी प्रार्तना है छोटे भाईयों से कि तुम दूनों में से कोई भार अपने कांधे पर ले लो इस सामराज्य का और मुझे मुक्ति दे दो, कर दो ना ये उपकार सीता और राम पर, यदि सीता राम बिचड़ गये तो पाप के भागी बनोगे, मुझे मुक्त करके वन में जारे दो भाई, महिया, हम में से कोई इस योग्य नहीं की धारान कर सके ये मुक्त, नहीं ये उचित है, ये सामर पेशे चलेंगे इसी माता के विवाह से ही रगुवन्ष में प्रसन्यता की जोद जली इसी सीता माता का नाम जब कर पापों से मुक्ति मिलती है मनुष्य को एक पावन तथा चरित्रवान गुणवान माता के साथ कुछ नहीं भारत सुना ना तुम ले भाया भाया दया कि समुद्र थे आप तो परन्तु आज वो दया कहां लुप्थ हो गई आपका हर्दय पाशार नहीं बन सकता यह निर्णय नहीं बतलेगा भरत यह पवित्र धर्म इश्वाको वन्ष के वन्षज हमारे पिता महराज दशरत ने कष्ट उठाते हुए भी निभाया और प्राण भी त्यागे किन्तु किर्थी को आच नहीं आने दी इसे एक शति पहुंचाने का अधिकार मुझ में नही यहां सीथा के बिना चाहे मुझे जितना भी दुख पहुंचे विधी के इस विधान को मानना ही होगा भाईया लक्षमन लंका में सीता ने जब अगनी परिशा दी थी तब तुम्हें वो मानन्य था किम्तु अब इस राम के इस निरनय का विरोध क्यों कर रहे हो मेरे भाई यह मेरा आदेश है कि सीता को तुम बालमी की आश्रम के पास छोड़ा हूँ मैंने जो कहा है वो रहस्य ही रहे है लंका मेरा आदेश्धिक एजया वो में तुम इस में वो में बालमी कर दो, आधर शोड़ा बॉया अत्कतरे जो जो दो तुम्हें आदेश्य गूजा प्सक्तर है भाईश्य बालमी की आदेश्य है झाल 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 माथा, रद तयार हो चुका है हम भी तयार हो गए ऐसा, ऐसा क्यों है कि आभूशन पहने भी ना आप चलेंगी? मेरा अभी प्राय आशिरवाद लेना है आभूशनों की आवश्रक्ता वहाँ नहीं होगी यदि आभूशन पहने तो वो पहचान भी नहीं पाएंगी मुझे श्रद्धा से नत्मस तक हो जाएंगी रानी आई है इससे वो भैभीत हो जाएंगी नहीं मेरे निकट बैठने वाली है नहीं खुलके बाते होंगी यदि मेर प्रभू हम दोनों जाते तो उसी विश्मी जाते हम। वो है कहाँ? नहीं वो आना तो उनका असंभो यह माथा ऐसा है यदि ऐसा है तो मैं स्वैम उनके दर्शन करकी आशिरवाद तो प्राप्त कर लूँ? नहीं संभव नहीं होगा, एक आंथ में होंगे इस समय माता, अब अधिक विलंब ना करें, प्रस्थान की बेला हो चली है अच्छ जली आम खी बेला हो चली कि किन्सरी अच Christmas कि कि जल्च मैं आव के लोगा का उन प्रस्था पंधिक निजस्च से कि कि में थाली को उाली अली ऑरा य़ जिरस ओ में झाली हे पवन गगन अगन पृत्वी हे जल्विमल क्यों ना राम को रोक सके तुन अपराध किया है किसने और भोगता है कोई घोर अन्याय हुआ ये क्यों रिशिमुनी उन्हें समझा कर क्या रोक नहीं सकते थे क्या उनका मौन उचित है उच्छ शिखर है वन राजा धारा है सरयु नदी की अन्याय ये क्यों हुआ है हे पवन गगन अगन पृत्वी हे जल्विमल क्यों ना राम को रोक सके अपने शब्त वापस लेले आपने सभा में प्रजा को जो विश्वास दिलाया था क्या उसे जुटला देंगे केवल मर्यादा की चिंता है आपको किसी सुनी-सुनाई बात पर अपनी भार्या का त्याग को उच्छ बात तो नहीं यह उचित नहीं है राम सुनी-सुनाई बात पर सीता को वन में भेज कर क्या आप सत्यक की परिभाशा बदलने वाले हैं अपने पूर्वजों का आप मान करने का विचार है क्या आप भूल गए अपने बचन के कारण आपके पिता वैकुन सिधारे थे रगवश के धर्म औ अपनी भार्या का त्याग कोई उची वास्टों नहीं है आपको राम ये ने अनुचित है राम ये धर्ल के रुट है ऐसा अधा होने दे हे पवन गगन अगन प्रिथ्वी है जल्विमल क्यों ना राम को रोक सके तुम लक्षमन आशरम वासी कहां है यहीं पर होंगे कहीं निकट मेहीं होंगे ऐसा है तो चले नहीं यहीं पहुंचाने कि आज्या है आज्या कौन सी आज्या और वो आज्या क्या है इसी वहन में छोड़ दिया जाए आपको लक्षमन परिहास तो नहीं आग्या जो दिएगे वो मेरे ही प्रभो राम ने दिया राम की आग्या नहीं ये तो राजा की है कि ग्यानी जहां बसते हो उस वन में छोड़ दिया जाए यहां पर ही छोड़ दिया जाए यानि स्वयम नहीं वो नही लक्षमर यह सब क्या है तुम्हारा अभी प्राय में समझ नहीं पाई नहीं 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 शमा कर दो मुझे माता श्राप दे दो भाष्म कर दो मुझे लक्षमर यह क्या है क्या है बिटे ऐसी बातों से याद ना पहुंचती है मुझे कारन तो बताओ माता अयुद्या के प्रभू रामचंद्र महराज ने अपनी प्रिय पत्नी रानी सीता का परित्याग किया और राजपार से वंचित भी हो चुकी है और याज्या राजा राम ने दिये यानी मेरी स्वाई ने अब मेरा परित्याग किया आज पार्वति परमेश्वर और आज पंच भूतों और भूमी माता मेरी मां की रक्षा करना अर आपदा में रक्षा प्रधान करना प्रभू प्रभू शत्रु को भी आपने क्षमा किया है करूडमूर्थी प्रभू आपको ये क्या होआ अपनी पत्नी के लिए वो करूड़ा कहा आ गई क्यों होए निर्देई क्यों दिया ये देंड अपराद किया था मेरा कौन सा पाप किया अपराद जू किया मैंने उसे दंड से पहले बता तो देते क्या हो अदल एक्षमर्ड ये था बताओ कारण तो बना रावन द्वारा आपका परण और एक वर्ष रावन की लंका में व्यतित होना यही वो अपराध है प्रजा ने दोशी कहा आपको इसी बात का ये दंड है निर्दोश सिद्धे करने के लिए अगनी परिक्षा दी थी ना किन्तु यहां से दूर लंका राची में हुई थी हमारी प्रजा को उस परिक्षा पर विश्वास नहीं हो रहा उनकी आलोशना है कि वापस क्यो लै राजा आपको और पुना पत्नी के रूप में अपना भी लिया ऐसी नारी को आयोद्या की रानी बनाया कैसे यह लाज़ जो लगाया है उस पर मेरे प्रभू को भी विश्वास हो गया नहीं माता ऐसा कभी नहीं हो सकता राजा चुकी वो है और रगवन्ष की मर्यादा की रक्षा है तू इस गोर्दंड के लिए बात दिया होना पड़ा लक्षमर और दांगिनी गर्भवती है उसे बन में भेजने से रगवन्ष की किर्तिया मर्यादा बढ़ जाएगी यदि राजा है वो तो महरानी नहीं कर्दव या मेरे लिए नहीं इस ग्रद्वरा पर मैं कलंख लगा है लक्षमर यदी विपाप किया है तो मुस्से स्वैम यह कहती कि मेरे आगया नुसार तुम्हें वन्त में जाना होगा तुम्हेमे प्रसन्त अपुरवक अग्नी में कृच जाती प्रबू आया आपमान के अगनी दुस्वेम अगली से बेजवालन शील है मैं कैसे सहन करूंगे इससे तो अच्छा है कि गंगा में कूद कर प्राणी महता शपत है मेरी साथ ही गर्में पलने वाले शिशू की यह गर्म में पल रही रगुवंश की जोती अखंड दीप प्रचुलीत करेगी वो भी शाष्षोत प्रकाश के समान यह मेरी परलगा कलंग मेरे गर्म में जो शिशू है उस पर भी तर लगेगा मैं विश्व को मैं विश्व को इस मक्का के स्प्रकार दिखा पाऊंगे के ऐसे काटंगे यह जीवन सच तो यह है कि आप महान धर्ती मा की सुपूत्रिये हैं सत्य और धर्म मिलकर ही जगत को निरंतर जीटते आये हैं राम प्रभु का अर्दे तो इस बास से चूर हो ही चुका है अर्धांगी नी आप है उनकी और आप से बिछड़ने पर उन्हें पीड़ा में जीवन बिताना होगा क्या आपके बिना वो सुप चैर से जीवन बिता पाएंगे अपने दुख से दुखी होकर अप शब्द बोल दियो उनके लिए स्वामी के कष्ट को लेकर सोचा ही नहीं मैंने राम चंदे प्रभु की सेवा का अवसर प्राप्ती हो पाया और वजन का कोई पाप होगा कष्ट उठाने के लिए पैदा होई हो कैसे प्राप्त होसे केगा सुख मुझे सेहनब नहीं होपाएगा ये कष्ट मुझसे राजा की आग्या मानना ही कर तब ये था आग्या दे माता श्रीक राजा के लिए आग्या मुझे के लिए राजा राजड्या सीता, सीता मेरी पुत्री, कैसा कष्ट आन पड़ा, कि जिसने यहां पहुंचा दिया, कि इर्थिवा मर्यादा पर आँच ना है, तो पती ने तुम्हें दूर यहां पर भीज़ दिया, बात यह दुर्भाग्य पुन है, सीता माता का बहिशकार जो हुआ, आयोध्या प्रजाद्वारा, यह उनका दुर्भाग्य है, इस पाप की मैं स्वैम भूमी देवी भर्स ना करती हूँ, सुख नहीं पाने वाले वो, अंत तक सुख नहीं पाने वाले, राज्य धर्म का उपहास, वहां की प्रजाद्वारा जबकि वो अपनी परिक्षा भी दे चुकी है, अगनी को साक्षी मान कर, उसका ही परिद्याग किया, और वन में छुडवाया, कैसे किया यह, राज्या प्रजा दोनों ही, मेरे शाब से, नहीं बच पाएंगे, कदाब भी नहीं बच पाएंगे, मा, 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 शात हो जाएंगे, मा, मेरे स्वामी तथा प्रजा को दंड ना दे, आप, नहीं तो कष्ट मुझे होगा, कौन है तुम्हारा स्वामी, हिर्दैही इन व्यक्ती, अगनी के हवाले तुमको किया, ऐसा स्वामी, गर्वती पत्नी को वन में भेजने वाला, वो निर्दैही, मा, स्वामी की निंदा और नहीं सह सकूँगी, बस करिए मा, कलंक उन पर लगाएं, तो मैं नहीं सह सकूँगी, आप जाओ, अंतर ध्यान हो जाओ, जिस प्रकार पती की निंदा तुमको सहन नहीं हुई, उसी प्रकार मुझे तुम्हारा कष्ट भी सहन नहीं हो रहा, अब मैं शपत लेती हूं, सीता, कि अब नहीं बोलूँगी, राम के विरुद, चलो घर, चलो मेरे साथ पुत्री, मा, पती के घर जो कलंक मेरी पर लगा है, उसे ले कर तो मैं नहीं आऊंगी, इससे आपकी प्रतिष्ठा कम हो जाएगी, इस गर्भ में चूंकी रगु वन्ष का वन्षज है, उसे पती के हाथों में सौपना आई है, वो वन्ष का भविश्य है, ये धर्म निपालू, इसक के बाद, जैन से सोजाना चाहती हूँ, एक बच्ची के रूप में, अपनी मा की गोद में, ये कठनाया वो मा सहती ही है, जो एक बिटिया की मा होती है, विधी के इस विधान को ना तो कोई आज तक बदल पाया, और ना ही बदल पाएगा, जै श्री राम, रिशीवर, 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 आपनी सुना जो घोर अनर्थ हुआ है, आयोध्या में राम और यहाँ वन में है माता, राम प्रभु का परिवार संकर से चूच रहा है, हनुमान जुन करूँ क्या मैं युजदा करूँ क्या मन के दुख का अंतने हедь है सीता माता फिर से कष्टों में घेर चुकी है, रिशिवार. सीता माता की कथा अभी समाप्त नहीं हुई है, हनुमान. अन्तशुभ हो कामना यही है, सब शुभ होगा. हनुमान, सेवा करने ही तु आय हो, माता की. ऐसा भाग्य मेरा कहा, स्वामी? माता के लिए मैं अंगूठी लेकर लंका जा पहुंचा. ना यह वो लंका है, ना ही यहां राक्षस है, जो उनकी रक्षा करूँ. एक और श्री राम है, दूसरी और माता है, किसका सयोग और किसका विरोध करे? शरन में आया हूँ, आपके मार्क दर्शन करें. शरन श्री राम के कमल चरनों में मिलती है, धहले रखो हनुमान, संदेह तनिक भी न होने पाए. जब भी माता की सेवा में रहोगे, तो बाल रूप तुम्हारा होगा. गाओगे, नाचोगे ताकि वो प्रसन्न हों, संतोष प्राप्त हों, यही सेवा है. माता जितना प्रसन्न होंगी, बालक उतना ही स्वच्थ होगा. शुभाम, जैरम. माता, प्राराम, हे जगत माता, सीता साध्यवी. मेरा नाम वालमी की है. श्री सीता राम प्रभू के पुनि चलित्र को गाते हुई मैंने, श्री मद-रामायन गरंध की रचना संपूर्ण की. संपूर्ण रामायन कथा की रचना संतोष पूर्वक की है मैंने, किन्तु यह कथा पी संपूर्ण नहीं, आपूर्ण है. भागवान ने आगे भी कुछ सोचा हुआ है जो अभी घड़त होना है माता सीधा, लोक माता, मेरे आश्रम चलिये और हमें आशिरबाद प्रदान कीजिये स्वामी, कलंग मुझे पर लगा है फिर भी आप मुझे ले जाएंगे नाथ मुझे त्याग चिके है, आपकी पुनियों भूमी पर यदि इन चरणों के उसपर्षे तो ये धर्ती पवित्र हो चुकी है माता मेरा नाम और कुटुम दोनों गुपता रखने होंगी स्वामी, ये आपको मान्या है सहस्त्र नाम धारणी, नाम सोचने में कोई कष्ट नहीं, साक्षात श्री महालक्षमी स्वरूप हो, अब लक्षमी देवी नाम से तुम्हें मैं पुखारूँगा, बादराजू, ये चरण जिवी तुम्हारी सेवा में होगा, इसे अपना बड़ा सुपुत्र समझना, औ सुरो मेरी बात, तुम अभी तोड़ते हुए अपने आश्रम जाओ और वहाँ, वहाँ, हाँ, जाना है, जाना है, सधाई भागंबार, मारूधी के समान वेगवान है, मेरे बीटी, माता को आश्रम में रहना होगा, तो कुट्या तो बनानी होगी ना, यही जाकर बताना है ओ, कुट्या बनानी है, माता आएंगी, गुरुदेव भी बतारेंगे, माता के लिए कुट्या तयार करनी है, गुरुवर का आदेश है, आप सब आईए, माता के लिए कुट्या तयार करनी है, अम्मा आईए, जल्दी आईए, जल्दी आईए, इस कुट्या को तयार करना ह स्वामी माता पदा रही है कि बड़े भाग्ये हैं हम सब के जो हमारे बीच एक सा हिरते मा जो हमारे आश्रम में रहेंगी इनका नाम लक्षमी दिल्या है धर्मनुराक के विचार हेटियों इनके पती नहीं यह भीजा है यह कड़ी समस्त तक होगा यह हमारे आश्रम में ही रहेंगी कि देवि समानल इनहें पूझना होगा बेहन समान समझते हुए, इनकी सेवा करनी होगी। रीती रिवाजनुसार जो कल्यान कारे है। गर्वती इस्त्री हेतु होते हैं, वो सभी होनी चाहिए। आईए माधा। आज तो मिधिला नक्री में कुला हल की कुँची कुँच होगी। तीनों छोड़ने बहुए, तो ये से मन तोच सबड़ी धुम्ताम समना रहे हुँगी। परुंट सीता, मेरी बड़ी बहुँ। इतनी भागवान नहीं है। जाहती थी कि वो यही पर रहे। परुंटु। वनमेजा पहुची। कैसा दुर्भग। परुंट। सीता, सी मन तोच सब राज कुवर आएंगे। दर्ती, आकाश, मुकारे, हर्श है द्वारे द्वारे। कौशल देश में गीत गुजते चैसे कोयल कोके। पूनम और बसंत साथ में लगे बदाई देने। राम प्रियाश, सीता, रानी, माता बन शौबे। सीता, सी मन तोच सब राज कुवर आएंगे। दर्ती, आकाश, मुकारे, हर्श है द्वारे द्वारे। अजए जए ओपुड़ी कि अजए आएंगे। जए आएंगे। थिरक थिरक कर रमणी के पग नाच नाच कर छुमे पती देवता केश सवारे मांग में कुम कुम भरते थिरक थिरक कर रमणी के पग नाच नाच कर छुमे पती देवता देश समारे मांग में कुम कुम बर्दे काश्मीर ने के सर भेजी सीता को सजाने करना टक कस्तूरी भेजे है सुगन फेलाने हर काम करने से माताई रोके सीता का माने सीता से मन तोच सव राज कुमर आएंगे धरती आकाश पुकार हर्ष है द्वारे द्वारे हुआ, मताशी आए ये उत्साव नए हर में होता है ये रीत पुरानी ये भी है नए हर ही तुम्हारा ये ही समझ लोरामी राम राज जा गूज रहा हो प्रसुति होगी वही पर प्रभु जी की आशिश मिलेगी माता पुत्र लोटे है गुरो जनों की आशिश मिलेगी शुब-शुब पाओ गीवर भगीनी है हम सभी तुम्हारी है सिवा में तत पर कर कल्यान राम जी तुम पर रक्षा करे तुम्हारी डेवी हर शित हर पर राम जी के संग रहेगी प्रेमा अनन्द की रुतो वारंबर आएगी आओ सब हर्ष मनाई इस पावन उत्सव पल वेदर चाए गुझ रही शुब-वर्दानी बनकल राज कुवर को जनम दो जोगुणों का होरत ना कल देवी सी मनतों साव राज कुवर आएंगे धरती आकाश पुकारे हरश है द्वारे द्वारे यजदी नमस्कार नमस्कार यह नमस्कार स्वयम के लिए यह बात समझ नहीं पा रही हैं कि ऐसे क्यों स्वैम को नमस्कार कर रहे हो ऐसे मैं नहीं करो तो क्या करो जब भी मैं किसी को नमस्कार करता हूं तो मुझे चीरन जीवी हो बोलते हैं पर नमस्कार तो कोई नहीं बोलता इस पर आप तो हस रही हो माता वा आप जब भी हसती हो तो मुझे मेरी मा के समान लगती हो मा आपको और हसाने है तू एक छोटी सी कहानी सुना क्या लेकिन सही उच्चारण के साथ डर इसी बात का था मुझे बोलने से पहले ही आप तो तुटिया निकाल रही हो अच्छा ठीक है चलू सुनाओ जैसे ही श्री राम प्रभु का राज्य बिशेक पूर्ण हुआ तो ठकान के कारण अपने कक्ष में चले गए आज्या शेश लोगों ने भेली और वो चल पड़े किन्तु अंजने वही पर चौकड़ी जमाय बैठे रहे अपनी सेवा भाव में पर जैसे ही श्री राम कक्ष में पहुँचे अंजने भी पहुँचकर चर्णों में बैठ गए नीन के कारण वहां सभी जोके ले रहे थे किन्तु हनुमान वही पर डटी रहे बेटी तुम भी सोने जाओ यदि मैं भी चला जाओंगा तो स्वामी की सेवा में कौन रहेगा माते माते आप जो करेंगी वो सेवा अलग है और मेरी सेवा अलग स्वामी जो सर की पीड़ा के कारण उठकर बैठ गए और मुझसे ये बोले कि मैं तुरंत उड़कर जाओं ताकि मैं संजीवनी परवत से कुछ पत्तियां ले आओं उनके उप्चार के लिए तो आप उड़कर जा सकेंगी वहां किन तुम बैए उड़कर जा सकता हूँ वहां ऐसे काम आप नहीं कर पाएंगी आहां स्वामी ये चुटकी तो मैं भी बजा सकता हूँ आप रभू जब कोई व्यक्ति स्वयम के लिए लिए चुटकी बजाए तो वयोवरेद्य उसे अनुचित कहते हुए विरोध करते हैं स्वामी की जमहाई के समय चुटकी बजाते हैं दास ठीक है हनुमान तो फिर तुमको ये करना है कि यहाँ पर नहीं बजाओ के चुटकी तुम छट पर जाओ और वहीं पर चुटकियां बजाओ स्वामी जमहाई लें तो चुटकी बजाना जिसे सब सुनेंगे भी सुझा वुचित है ना वुचित है मा जहे श्री राम उपर पहुँच कर हरुमान के मन में शंका पैदा हुई कि मैं जानूंगा कैसे कि राम प्रभु को जमहाई कब आई होगी कब चुटकी बजानी है हाँ ये सोच उनोंने निरंतर चुटकिया बजानी प्रारम कर दी इसे राम प्रभु समझ तो गए इसके आगे क्या हुआ जानती है निरंतर प्रभु ने जमहाई लेनी प्रारम कर दी आपको कैसे पता माता कि राम प्रभु ने बिना रुक्के जम्हाई प्रारम कर दी, बताओ ये कथा गुरुवर नहीं कभी सुनाई थी मुझे ये हटो हटो, हटो, पीछे हटो, पीछे हटो आपवित्रो पवित्रा, ये समस्त वाता वरण प्रभु विष्णु के नाम के उचारण से पवित्र हो जाए, यही मेरी कामना है बेटी, शुभलग्न में, शुभमहूर्त में महाराजी के भागे से जुडवा बच्चों ने इस आश्रम में जन मिल लिया है, तो मैं इस शुभावसर पर इन बच्चों का नामकरन विध्यानुसार करता हूं मैं अब इस पवित्र त्रण के दो भाग करता हूं, तो इसे कुष के नाम से पुकारेंगे, पवित्र त्रण के दूसरे भाग के अनुसाल लव नाम उचित होगा, यानि मिला दें दोनों नामों को तो लवकुष के नाम से पुकारेंगे ही, ही, इतरा हूँ हे सिता के प्यारों शंख चक्रधारी सियरक्षक है तुम्हारी तुम राम के लाल मनोहर हो प्राणों से प्यारे हो राम का था सुख दाई है धारा सुख की बहाई है राम लोरी सुन सोते हो स्वप्न देखते रहते हो सीता के लाडले बालक ये बड़ नट खट न्यारे है राम राजा कहा थी महापुरुष का वाकसितमा का आग्या बालक सीता जाई वारी वारी बचों की दिख सवारी श्री राम चंद्र की जय जय हो लव कुष की जय जय हो रानी सीता जी की जै हो जै जै हो लव कुष की जै जै हो गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर देवो महेश्वरह गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मई श्री गुरवे नमा तस्मई श्री गुरवे नमा विजयी भावा चिरन जीवियों आज तक जो मैंने तुम्हे सिखाया पढ़ाया वो श्रीमद रामायन पुन्य कथा कंठस्त हो गई ना उसे समझ लिया है ना जी गुरुवर ये कथा आपकी द्वारा रची गई है सच मुच ऐसा हुआ था क्या इस लोक में ऐसे महान पुरुष पैदा हुए है मैंने भी नारद मुनी से स्वयम यही प्रश्ण पूछा था इस लोक में कौन है जो उन्हें नहीं पहचानता हो इस युग में ऐसा कौन है जिसका जरित्र पावन हो नियम सत्य का पालक जो है सत्य धर्म निर्णायक जो है जो सहायता सब की करता सुर्य सजिसका तेज दमकता जो सब का रक्षक पालक है जो करुणा में सुखदायक है कौन है वो कौन है वो कौन है वो कौन है वो तो उस पर नारद मुनी ने मुझे इसका उत्तर इस प्रकार दिया इस रामायन महाकावे की कथा में रामायन का अर्थ है राम तथा उनके आदर राम के पदचिनों कानुसरन यानी यानी उन्होंने बताया कि वहवार कैसा हो और भले बुड़े की पहचान भी प्रतियक मनुष्यक हो और हम धर्म के पत पर चलें इस प्रकार हमको बुरे पत पर ना चलने की शक्ति मिलती है जो हमें हर पल ऐसी प्रविर्थी के ओर ले जाती है, जो घोरदानवी प्रविर्थी है मानव इस प्रकार सुक और संतोष के मार्क पर चलता है और उसके सबी सिधान्त धर्म को साहस के साथ अपनी जीवन का अंग बना देते हैं हाँ, रामायन के पात्रों ने तुम्हारे जीवन पर जो छाप छोड़ी है उसका विवरण दो दश्रत महाराज ने पूरे निष्ठा से वचन निभाया जिनकी भारिया कैकर ने जो वर्दान मांगा था उससे निभाने के लिए अपने अत्यन प्रियर सुपुत्र राम को वन में भेजा यही व्यथा ही तो उनके मृत्यू का कारण बनी यानि प्रथम होता है वचन को निभाना चाहे इसमें प्राण ही क्यों न गवाने पड़े किन्तो राम के विशाय में तुम्हारे विचार सच्चय और साथी पराक्रमी भी वह वचन बद्य पूर्ण रुप से सहासी पत्नी भी एक आदेश पिता का मानते हुए उन्होंने राजपाट का सुक छोड़ा बन चले गए कश्टों का अनुभाव किया इसका अर्थ है कि म जन में गई और अनेक कश्ट भी उठाए इतना ही नहीं वहां रावन ने उनका अपहरन भी किया और लंका भी ले गए अपने साथ महारानी ने अत्याचार सहे पर रावन वारा दिये प्रलोभनों के आगे नहीं जुकी ये राक्षस तो उनके समक्ष केवल घास का तिन का राम पर अटूट श्रधा थी आएंगे मुझे छुडाने ये विश्वास था और रात दिन पूझा अर्चना करती रही अंत में कश्टों से छुटकारा मिला और दोनों मिल गए और रावन के विशाय में परस्ती का अपहरन उसके द्वारा हुआ जिसका दन था उसकी मौत साथ ही उसके बंदो भ्राताओं का भी इसमें वध हुआ राम प्रभू की कथा में ना कि पिता पुतर संबंध है बलकि पती और पतनी का है साथ ही भाई-भाई का भी विश्व को प्रेणा सोरूब आदर्श का एक उदारण दिखाता है लक्षमन का सेवा भाव उन्हें वन में ले गया राजपाट पर अधिकार तो केबल मेरे भाई का है ऐसा बोला भारत ने आहा श्रेष्ट है भाई-भाईयों का प्रेम ऐसे महापुर्शों के आदर्शों पर चलना तो धर्म समान है इस पुण्यक अठाको तुम दोनों कोने कोने तक पहुंचाओगे संसार भर में इसका गुणगान होना चाहिए तुम्हारे द्वारा ताकि इस प्रकार राम प्रभु द्वारा चुना मार्ग प्रेना श्रोत बने उनका मन में मंदिर बनाए उसी वे सीता राम प्रभु की पूजा अर्चना भरती भाव से करे अच्छा तो गाव फिर से यहीं का था देवो निगाई है महमा सुनाई है भक्ति माई ये सीता राम कथा सुनो सुनो हा सुनो सुनो हा महमा इसकी सुनो सुनो मन को भाएगी सुपर साएगी भक्ति माई ये सीता राम कथा सुनो सुनो हा सुनो सुनो महमा इसकी सुनो सुनो सुनकर शांती सब को मिले मन को आनंद मिले मन शीतल तन शीतल हो जाए भक्ति से सत्य का सुन्दर पथ दिखलाती है ये दिवो निगाई है महमा सुनाई है भक्ति मही ये सिताराम कथा सुनो सुनो हाँ सुनो सुनो हाँ महमा इसकी सुनो सुनो अयोध्यापती थे दशरत राजा उनकी रानियां तीनों थी गुणवती पुत्र कामना का यज्य किया था रानि कोशल्या सुमित्रा कई कई को मिला वरदान भी चारवर पूत्रों का राम लक्ष्मन भारत शत्रोग्न जन में रगुवन शुपुनीत हुआ पूत्रों के जन्म से देवो ने गाई है महमा सुनाई है भक्ति मही ये सिता राम का था सुनो सुनो हा सुनो सुनो हा महमा इसकी सुनो सुनो तशरथ भूपती की पीती श्री राम से थी धारा बहती थी निरंतर बसुप्रेम पूर्ण आए श्री गोशिकरिशी राम गोले ने वहां मही मा देव्यास्त्रों के दिया ग्यरक्षा है तू राम ने देव्यास्त्र से ताड़ का कवध किया याग्य तब हुआ सपल कोशिकरिशी का विजय राम कोले पहुचे वो मिधिलापुरी शिवधनुष के साथ नववधु थी खड़ी रगुवन्षी राम का तेज भी जागुठा सुन्दर काया पर मुस्कान खिल उठी रिश्य की आज्याले चल पड़े श्री रामजी धनुष को भंग किया भीर वीर राम ने गुजी गुनी चारों इस प्रसंग से राम पहुचे पहुचे पहुच बरमाला पहनी सोयंवर में दोडोरे बनी धर्म पतनी जान की श्री राम की सिता समरपन की श्री राम को स्पर्श से अनुराग दोनों के मन जगा राम कारेद में बसाया था सीता ने शुभमनों हर सीता राम उनका बंधन ये अटूर बना आधर्ती पुत्री बनी श्री राम चंद्र की ग्रहेनी आधर्ती पुत्री बनी श्री राम चंद्र की अरधांगी नी देवो ने गाई है महमा सुनाई है भक्ति मही एसी ता राम कथा सुनों सुनों हा सुनों सुनों हा महमा इसकी सुनों सुनों मेरे योधाओं ने राज्य रक्षण के शिक्षा में आप तक धनुर विद्या ही प्राप्तकी परंतो वह भी पूर्ण नहीं इससे राज्य की सुरक्षा और दुष्ट जन्दंड के अधिकारी होंगे अब बचे हुए आधे भाग को भी जिससे अस्त्र विद्या बोलते हैं उसके शिक्षा भी देनी होगी यानि इस विद्या से भी उपर है उप्योगी भी है जिस वेक्ति की मान स्पेशी व्यवस् हैं शस्त्र पर इसका प्रियोग लावकारी है वायू अगनी वरुन ब्रहमास्त्र आस्त्रों का प्रियोग मैं आप सिखाऊंगा तुम्हें तो तयार हो सीखने के लिए मार्वन रखनास्त्र प्रबात्षिता शक्ति धारत अध्यास्त्र प्राफ्त делать क्रेंक मैं एक वरूनouble के व्यार। प्रड़न जल भी मैं आपाल्जंगा सम्हार्त महार् शक्ति धारत ववने जहें ब्राफ्त हो दिग दिग प्रकाशत प्रहारत सम्हारत रहात तुम है प्राप्त हो लवकुष ये दिव्यास्त ग्रहन करो ये क्या राम बेटे प्रजा की एक बात पर अपनी पतनी को अपने से दूर भेजा और अब प्रजा के दुख सुख की तुमको चिंता बिल्कुल भी नहीं हो रही आज प्रजा में न सुख है न शान्ती कुछ भी नहीं जो तुमने अदि प्रजा का दुख नहीं बाटा करतव नहीं निभाया तो ये त्याग भी तुम्हारा वियर्थ होगा राजमाता रुशिवर श्रिंग और गुरु वशिष्ट महल में पदार चुके हैं और उने प्रभु के दर्शनों की अभिलाशा है राम अब उठो ताकि अपना करतव निभा सको उठो राम तुम्हारी जो धर्म निष्ठा है उसका शत्रु मरिष ने भी गुंगान किया था कभी तुम तपस्या करो इसकी आवश्यक्ता भी नहीं महर्शी विश्वामित्र ने स्वयम कहे हैं ये शब्द धर्मस्वरुप व्यक्ति को धर्म उपदेश की आवश्यक्ता ही नहीं होती ये दशा तुम्हारी राहु सूर्य ग्रस्तरूप हो चुकी है ये ग्रहन तो अब छूटना चाहिए ताकि आप मेरे भईया प्रचंड मार्तन समान प्रकाशित हो सकें राम ये ग्रहन तुमपर ही नहीं बेटे पुरी प्रजा के उपर भी लगा हुआ है राम यथा राजा तथा प्रजा जानते हो ना ये पीडा तुम्हारी अंदकार उप में प्रजा पर भी फैल चुकी है राज जिवेना तो शानती है वह सौजन्य भी नहीं और संतोष का भी नाम नहीं आप तो आशंका दुरुविक्षिकी भी होने लगी है जिस प्रजा है तु तुमने प्रियसीता को त्यागा वही निर्दोष प्रजा आज दुख उठा रहे है पुत्र इस बात को क्या उचित कहोगी शक्ति गवाई मैंने तथा अपनी ही धर्म पत्नी को खोया भी ये राम अब किसी योग्य नहीं परवेश्वर की गिरपासे राम असंभाव नहीं है कुछ भी तुम्हारे लिए यदि यग्य करो तो सब कुछ प्राप्त हो जाएगा हाँ पुत्र राम जब तुम्हारे पिता राजात अश्रत पुत्र ना होने के दुख से दुखी रहते थे तो उन्होंने भी पुत्र प्राप्ती हे तु रिशिश्रिंग के आदेशा नुसार पुत्र कामेष्ठी यग्य आयोजित किया और यग्य के परताप से राम लक्ष विष्ट गुरु ने स्वेम किया है, जो मानने योग्य है। दीदी, पुरुष्य आपनी धर्म पत्नी के बिना रहता हो। वो यज्य योग्य नहीं है। ये बात तो पता है न? ये समस्या कठिन तो नहीं। आयोध्या के सुख और शांती है तु। तुम पुनर्विवाह करो तो अनेको राजवालाईं प्रस्तुत है। दीदी, ऐसी बात मुझसे ना निकाले। ये मेरी नमर विंती है आपसे। परियास में भी ऐसा ना बोलना। ये राम तो एक पत्ने वृत्य पुरुष है। शांत हो जाओ राम, शांत हो जाओ। राम राज्य के दुख से दुखी होकर ये बात बोली है दीदी ने तुम्हारी किन्तु। इसके समाधान हे तु प्रण तोड़ने की आवशक्ता बिलकुल नहीं पड़ेगी तुम्हें। पत्ने के स्थान पर होगी सौभाग्यवती सीता देवी की स्वर्ण प्रतिमा तो यग्य इस प्रकार संपन्न हो सकता है राम। सुनो राम, शास्त्र द्वारा इसकी स्वीक्रत्य भी है। राम, ये हो हो ही है। राम जंद्र प्रभू अभी एक आंत में है। आप लोग शांत हो जाएं। किर्पा करके यहां से जाएं। किर्पा जाएं। प्रिय प्रजाजनों, ऐसा कुछ भी नहीं किया है आप सबने जिसकी मुझसे एक शमा मांग रहे हैं। बुरे तथा अच्छे सारे कर्मों का उत्तरदाई तो राम ही है। यह जूट है प्रभू, ऐसा नहीं हो सकता। अब राधी हम हैं। सारे पाप हमारे द्वारा हुए हैं। सीता मा को कष्ट पहुँचाया हमने अज्यानी है ना अपराद शमा करो, शमा करो हमें। हमने सुना है कि माता सीता यहां पर सोने के रूप में पधारेंगी। ऐसे रूप में हमारी माता पधारेंगी यहां। ऐसा बड़े लोगों के मुख से सुना है कि मा सीता की स्वर्ण मूर्ती बनने वाली है या क्यों है। राज-बंडानों के सोने का भियोग। ना हो, कदापी, कदापी ना हो, प्रभू। माहँ की मूर्ती जो बने, वो हमार अदिये सोने द्वारा बने। तुorde स्विकाहर करेये और प्राज्शित करने दे। पाप धोने दे। हाँ प्रबु पाथ धोने दे हमें, प्रआप्धारिंगी, तो रक्षा वो कर पाएंगी, प्रान, धान हम अपना शुब कार में दे वोही अंतर आत्मा कह रही है ख़ावड़े रभो अस तू शुभम अस्थू कल्यानमस्थू रामचंद्रप्रभू हमें शमागर दे प्रभू शमागर दे प्रभू प्रियलंकुष, यह संकल्प मेरा तुम दोनों की जो इच्छा है उसे प्रकट है, कि वालमी की रामान कथा गान तुम, श्री रामचंद्र प्रभू समक्ष करोगे, यही इच्छा संकल्प था मेरा, इच्छा तुम्हारी भी तो यही होगी, जयमस्तु, श्वभमस्तु, पुनरवैभव प्राप्त करो, अयोध्या तक तुम दोनों को भारत द्वाजवनी सुरक्षा पूर्व पहुंचाएंगे, गुरुदेव, आप हम दोनों के साथ, तुम दोनों को जाना है, तुम मेह अबार शोर्य, तुम दोनों सक्षम भी हो, धैर्यवान भी, धैर्य मत लखोना और लक्ष प्राप्त करना, शुब होगा विजय होगे, माता लोग पावनी, महालक्षमी, तुम्हारी सहमती है ना? रुषिवर चक्रवत्ती कुमारों को आपने गायक बनाया, और अब उन्हें अपने पिता की समक्ष, रामायन कथा गायन के लिए बेज रहे हैं, ताकि मिलन हो सके, शुरी राम चेंद्रप्रभु के दर्शन का लाब उठाना, जैसे मैं प्रभु को देखती हूं, उसी प्रकार देखना अधर्व के दान, धर्म, उपाहार आदे तुम दोनों मत लेना, बिल्कुल ने, बिल्कुल ने, अपना नटकटपन छोड़ना नहीं, क्यों छोड़ेंगे? रामायन सुनो, श्री रामायन सुनो रामायन सुनो, श्री रामायन सुनो अद भुत ये त्याग मै अद भुत ये धर्म मै अनुराग ये प्रेम बंधन अद भुत ये महा सेहन शील धीर वीर गंभीर महा रामायन सुनो, श्री रामायन सुनो रामायन सुनो, श्री रामायन सुनो श्री राम राजा भीशेखुआ श्री राम राजा भीशेखुआ, आदेश दशरत का हुआ अब धबरी में हर्ष हुआ, विर्पता पड़ी आन कई-कई के कोप से निर्दाई कैकैन ये वरमांगा, चोदह बरस बनवासराम को श्री राम ले आज्यामानी, मन को चले ले आज्याकारी महलों का सुख छोड़ चली राम के पीछे सीता भी, पुत्र ने प्रण, पिता का निभाया सीता पीछे, लक्षमण भी पीछे, जन जन में शोग जाया था सत्यवचन चले रखुपती, अनुगा मिनी सीत सती, लक्षमण ले सेवा की अयोध्या में अमावस चायी सत्यवचन पर चले रखुपती, संग अनुगा मिनी सीता की चली, लक्षमण ले सेवा की उनकी अयोध्या में अमावस चायी अयोध्या में अन्धिरा चाया रामायन सुनू, श्री रामायन सुनू रामायन सुनू, रामायन सुनू राजमाता, राजमाता, वन्दन स्विकारे ये कोलाहल कैसा? श्री परमेश्वरी देवी के मंदिर में गागाकर दो बच्चे रामप्रभु की कथा सुना रहे हैं रामप्रभु की कथा? कैसे हो सकता है? ये हो रहा है मा, हमारे रामचंद्र प्रभु की कथा ये दोनों बच्चे छोटे-छोटे पर्देशी हैं, पूरे दस वर्ष के भी नहीं नाज गाकर बड़े, निराले ढंग से सबको सुनाते हैं और कड़े भी पहने हुए पेरों में जो बड़े सुन्दर हैं मैं आसु नहीं रोक सकी सुनकर ऐसा है, तो यहां बुलालाओ, बिना विलंब किये आज्या दो मा आरोवेदों में लोक रचिनी, आधिक विवाल में कि रचित सीताराम महिवा शीराम प्रभुदंड का रण्या में थे, सीता के संग विवन में थे अनुज लक्षमन करते सेवा, वन में रहते मंगल करते राम पे मोहित हो आई, रावण भगनी शूर्बढखा शाया राम ने अनुचित है, तेरी ये कामना अनुचित है जब मानी नहीं तो लक्षमन ने नाक कान काटे राक्षसी पहुची फिर लंका में भ्राता रावण भडगा राक्षसी यों के बीच उसमें रखा सीता को शोक सगर मेडू बीवैदे ही ओ शोक मेडू बेराम भीवन में सीता, सीता, सीता की पुकार गों जीवन में वन वन में भटके बिलखते वे सीता पती वानर पति सोग्रीव मारुती से वहां पर भेट हुई सागर को लांग लंका हनुमान ने देखे जान की राम मुद्र का देखर बार बार संझाया लंका भस्म कर सीता की छुडा मनी राम को सौप्ली चुदेखा सब कहा राम से हनुमंत ने बायु वेग से वानर से नानि सागर पे से तु बनाया उसी वेग से श्री राम ने रावण को संधारा हर्षित होकर सीता दोडी तो रोका श्री राम ने पिपदा जेल चुकी सीता मा के साथ ये क्यों के आराम ने चिंतित थे किंतू राम बोले अगनी परिक्षा देनी होगी क्यूं अगनी परिक्षा क्यूं कह दो परिक्षा क्यूं अगनी परिक्षा क्यूं अगनी परिक्षा राम धर्म पत्नी की शेल परिक्षा बावन धर्ति पोत्री की अगनी परिक्षा दश्रत की पोत्र वधु की अगनी परिक्षा जनक पोत्री की क्यूं अगनी परिक्षा राम प्रिया जान की सुर्य वन्ष की वधो तीनों लोक में असी परेख्षा कब किसन दी क्यों ये अगनी परेख्षा, क्यों ये अगनी परेख्षा, श्री रावा अब और नहीं, बन करो, बस करो माता, शान्त हो जाओ गाओ, बच्चों अगनी में कूध पड़ी अपमानित सती लाज के मारे जग के सारे संद ही लचित हुए तब अगनी देव प्रकटी जौल से संदेश कहा सीता पवित्र है, मुझे किया है पावन सीता परम पावन है, खोश्द किया श्रीराम ने हिर्मा जान की सहित, श्रीराम योध्या लाते सीता स्वामी श्रीराम श्रीराम राम चिदानन्द धामा सुधापून महाभंड नोधंड दोर्दंड भीमा ओधंड रामा सदोनीक भक्ताणि परिपूर्ण कामा धराजात स्वामित्र पेमा भी रामा सुर्या नया बोधिसामा श्री जान की रामा नमस्ते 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 नमाहा चिरन जीवी बालकों, तुम दोनों कहां से पधारे हो? ये रामायन कथा तुमने किस से सीखी? और तुम्हारे गुरुदेव का नाम? प्रभु, वालमी की मार्शी हमारे गुरुदेव हैं और हमने उनी से ये विद्या प्रसाथ पाया है। इस पुन्य कथा को महर्शी ने स्वयम देखा और रचा भी है। तमसानती किनारे आश्रम में उनका निवास है। अच्छा, तुम दोनों चूंकी सुकुमार हो, तो उस आश्रम में तुम दोनों नहीं रहोगे। सुकुमार हो आज से यहीं पर अयोध्या में रहोगे। और यह रामायन कथा हमें नित्य सुनाया करोगे। हमें बड़ी प्रसन्नता होगी उससे। संभाव, माता के बिना तो… हम माता के बिना तो एक पल भी नहीं बिता पाएंगे। हम केवल श्री रामचंद्र प्रभु के दर्शन हितु इतनी दूर अयोध्या में आये हैं। अब यहां एक पल भी नहीं रह सकते। सच्मी रामचंद्र, बालक मा से दूर रहें, यह बात उचित नहीं। मा की बात उचित है भाई, कि मा के प्रेम के आगे राजमहल का सुख कुछ नहीं। तुम जैसे पुत्रों की माता तो निश्चिती, बड़ी ही भाग्यशाली होगी। तुम्हारे रूप और वाणी ने मुझे तो भावग बना दिया। बालकों, जिसका वनणन करना संभाव होगा। तुम मुझसे दूर हो जाओगे। मेरा मन इस बात से दुखी है। चारा दूसरा कोई नहीं। पर अयोध्या वासियों के और सुपहार स्वरोग। यह आभुशन स्विकार करो। आश्रम वासियों का तो आभुशनों से नाता तक भी नहीं होता प्रभू। गुरुदेव भी खुश नहीं होंगे। माता ने भी सावधान किया था कि हम कोई भी आभुशनादी उपहार में स्विकार ना करे। श्री राम चंद्र प्रभु के दर्शन हुए यह सवभा क्या है। हमारा जनम धन्य हो गया। एक बात पूछने थी आपसे प्रभू। हाँ हाँ, निसंकोच हो करके। पूर्णा दर्शन ही हुए है सिता राम के। सिता राम दोनों के दर्शन जो साथ में हो जाते तो यह जीवन सफल हो जागा। हमारा जनम इस सफल हो जाएगा। माता भी संतुष्ठ होंगी। बहुत प्रसन्न होंगी। प्रभू, प्रभू, प्रभू। क्या। आमसे भूल हो ईटेवी की प्रभू हमसे रूट कर बीतर चले गए। सिता माता को हम ना मिल पाएंगी। क्योंकि हम वनवास ही है। अनुभूह वनका उन्हें है। उनोंने वनवास भोगा भी है। हम दोनों पापी हैं, वन में ये विचार तो नहीं। पापी रावन के भाई को भी तो उन्होंने शरन दी थी ना। रामन को ख्षमा उन्हों नहीं किया, वो तो दयाक का सागर हैं, परन्तो क्या हुआ, जो राम प्रभु हमसे इतने रुष्ठ है, क्या पाप हमसे हुआ है, पाप नहीं हुआ है तुमसे ये, कुल रीती है हमारी, तुम दोनों को सीता की दर्शन, अभी नहीं होने वाले, यह पर नहीं है वो, ऐसा क्यों है, सीता, माता, राम प्रभु, दोनों अलग-अलग, कहां पर है वो, यहां से दूर, किसी वन में है वो, किसी वन में है, क्योंकि दुर्भाग गिवश, उन पर दोश लगाया गया, तो हमने सीता को अपने से दूर भेज दिया, राज धर्म नि हरी, हरी, घोर पाप, तैसे हुआ होगा, राम प्रभु भी इतने कुरूर हो गये, कि दूर भेज दिया अपनी प्रिया पत्नी को यहां से, ऐसे दुष्ट व्यक्ति पर हमारे गुरुवर ने रामार्ण कता कि रचना की भाई, इस पास से अग्यान होंगे वो, अब चले, ह दोनों भाई अयोद्या से लौट आए, कहो क्या बात है बेटो, ठकान हो गई, चलना पड़ा होगा धूप में है ना, अच्छा, इस जल से प्यास बजा लो, राम प्रभु से भेट की क्या, वो सर कुषल तो है बेटे, हाँ, उन्हें क्या होगा मा, आनदपुर्वक कुषल है वो, केवल वही सुखी है वहाँ, और बाकी केवल, सब दुखी है, क्या हुआ ऐसा, क्या हुआ है बच्छो, अधिक और नहीं पूछे मा, ये राम तो केवल नाम के राजा है, मन से राक्षस है वो, हाँ, आशाओ के साथ गये थे हम वहाँ, भक्ती से वंदना भी की, प्रेम से वहाँ गाया भी, ता पता चला, कि राज्य को क्योंकि बचाना महत तो पूर्णो हो गया था, तो अपनी पत्नी को त्याग दिया, गर्ब से थी, सीता माता जिसे राम ने गोरवन में छोड़ दिया, रदय उनका पाशन का है, राम के द्वारा ये गोर पाप हुआ है, इस कारण क्रोथ भड़क उठा हमारा, ऐसा कैसे कर सकते हैं पत्नी के साथ वो, गोरवन में, सीता देवी, कितना तुखी होंगी न मा, कहीं कोई भयानक मश्रू खाना गया हो, बस भी करो, और निंदा नहीं करना, उनका मार्ग तो धर्म का मार्ग है, उनका रदय तो करुणा का समुत्र है, मा, अंजान हो, इस कारण के प्रशन सा मत करो, एसी प्रशन सा उनकी हम नहीं सुनेंगे, राम को ही भूलना होगा, राम अनकता भी नहीं सुनाएंगे, उनका नाम जो हम लेंगे तो यह आश्रम अभवित्र हो जाएगा, बस करो, और नहीं, बंद करो ये प्रलाप, कष्ट उठाने पड़ेंगे, समस् पाप धुल जाते हैं, तो उन जैसे परमात्मा परम जोती कि निंदा से पाप के भागी नबनो, अधिकार नहीं है उनकी महिमा का गणगान करने का तम दोनों को, मेटी में मेलची कि वो संस्कार अर्विध्या जो प्राप्त की थी, अचाओ, अपना यी मुका भी नहीं दि कि आ जो, नहीं तदि 거는 रहाए नहीं, आपक के पहने दिले नहीं, और शोब्षा की आहाएं, प्राप के विल्यनों करसे पाफे नहीं प्राप राम राम, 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 राम मधुर बोल बोलते वे, चपल नेन खोलते वे, नटखट लीलाएं पल पल करते वे, बोल राम लीला कर वसिष्ट मुनी को हसाते, राम राम, राम राम, राम नाम गूंज रहा राज मंदर में, नन्हे नन्हे पगूं चले राम सुन्दरम बानों से विवानरों का चेत्र बनाते हैं हीरों की मुद्र का से कम वो को उड़ाते हैं सभी से समानवे स्नेह जताते हैं गिलहरियों को मीठे द्राक्ष खजर खिलाते हैं पेडों के पीछे वे जाके छिप जाते हैं सरोवर के जल में कंकर वे फैकते हैं मता पिता सब मोहित नखट लिलाओं पे बाल राम की महिमा गाए नखट पन से राम राम मराम राम राम नाम गुञ्ज रहा राज मंदिर में नन्हे नन्हे पगों चले राम सुन्दर है मा खिलाने जाती तो दाड़ते वे ऊपर है स्वर्ण कलश से जल्बे खेरते चंचल कर से चंदा मामा को जोने की हट करते हैं दर्बन में प्रती बिम्ब देख के छिप जाते हैं श्री राम बालली लाए कितनी अदभत है श्री राम बालली लाए कितनी न्यारी है माता तुम तो माता पिता दोनों ही हमारी अब हम ऐसी न भूल करेंगे क्षमा करो माता राम राम मराम राम राम नाम गुण्ज रहा राज मंदर में नन्हे नन्हे पगों चलते राम सुन्दर हैं वालमी की मुनी के चर्णों में वंदन हमारा जयो अस्तू वसे कौन हो तू अयुद्या से पधारे हुए श्री राम चंदर प्रभू के भेजे हुए दूत है राचक शेम और अभ्युद्य हे तू प्रभू के दुवारा अश्वा में एक यज्य हो इसका संकल्प किया है यज्य होगा? राम चंदर प्रभू का यज्या आयूजन तो सराहनी है है तो महर्शी वसिष्ट वाम देव रिशी श्रिंग सभी ने इस बात का समर्थन भी किया है अच्छा संकल्ब सिद्ध हो यज्य पून रूप से सफल हो ऐसी मेरी कामना है आशीश भी मिले कामना के साथ यह भिलाशा है उनकी महर्शी इस यज्य में आप शिष्यों प्रशिष्यों सहत निश्चित पधारें और आशीरवाद दें तो यज्य बड़ी भव्यातात से संपन्न होगा अवश्य होगा श्री राम से कहना कि निमंत्रन स्विकार है हमें समय नुसार हम सभी इश्चुभाय उज्यन में निश्चित रूप से पधारेंगे आग्यादे मोनेंद्र हम मेरेंन कि याउन यफ्या है जसते हम मेरें जिमंत्रन νया रिशिवर का हो पुट्री रिशिवर धर्म पतने बिना कोई भी राजा योग्या है कि वो ऐसे यग्य संपन्न करपाए कैसे होगा कदापी नहीं होगा भारिया बिला राजा भी यग्यसंपन्न नहीं करपाएगा माता वंदन स्विकार करे नी Championships कोई आवशक्ता फूल चुनू मैं तुम्हारे लिए मन में एक संदे है क्या है वो कहो ना धर्म पतनी बिना क्या कोई पती यक्य संपन न कर सकता है कैसे होगा असंभाव बात है कोई शास्त्री इस प्रकार यग्य क्यानुमती कभी नहीं देता बेती मान लो कि प्रथम पतनी स्वर्ग सिधार गई है तो पुनर विवा वो व्यक्ति करे और भार्या को अपने समी भी बिठाए और फिर यग्य संपन करे दूसरा कोई चारा नहीं है प्रबस प्रेंग झार व्र करें कर दो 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 सीता सीता प्रणेश्वरी सीता राज्य धर्म निभाया राज्य लक्ष्मी को अपनाया और ग्रिय लक्ष्मी को वन में छोड़ा इस अप्राद के लिए सारे ही दंड कम है इस पाप का ना ही कोई प्राश्चित है मैंने अपने से दूर भेजा है तुम्हें किन्तु हृदय से दूर नहीं हो पाई राम के इस मन के मंदिर में बसी हो खुली हो ये आखे या नहीं पर दिखती हो इन आखों में तुम्हारी मुस्कान है सौंदर रेज्वान उपम है सौरब भेला रहा है ये सुगंद ये सुगंद मेरी सीता की है चंद्रवनाये चंद्र तिलक सौनमुर्थी के मस्तक पर वो कौन था जो तिलक लगा गया होगा और कौन होगा सीता ही आई होगी हाँ वह होगी ये कोई और नहीं कर पाएगा सीता स्वयम आhy थी वो आया थी सच्पना ये ब्रह्म सीता कहा हो तुम, क्यों सतार ही ओुम सीते, सीते, सीते सीते, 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 सीते सीते आ, ये मधुर स्पर्श, ये मनोहर सौरा भौर, ये मीठी सुगंद, ये सीता की ही है, ये हाथ सीता की ही है सीता, ना जाओ, ऐसे छोड़ कर ना जाओ सीता, सीता, सीता आती हो, अद्रिश भी पल में हो जाती हो क्यों सता रही हो, अब ये आख में चॉली मत खेलो सीता, ये राम तो हिर्दय बेहन है सीता किन तु दया में ही है, धर्ती पुत्रे कहलाती हो दया ही है, आभुशन तुम्हारा शमा याचन करतो, शमा करतो क्या, सक्त्य प्राक्रमी वा धर्म स्वरूप जोकी है, श्री राम चंद्र उसी स्वरूप में दर्शन हुए है, न माता? शब्द भी एक, वान भी एक, वो पत्नी भी एक, यही है, श्री राम का मूल तत्व मुझे पता है, गुरुवर, प्रभु के उस दीविया मंगल स्वरूप के साक्षात, दर्शन की है, मैं सवभाव से संबंधित राम से जुड़ी हुई ए गटना, सुनाता हो तुम्हें, जो कि सत्य और सवभाविक भी है, रावनवद के पश्चात, राम प्रभु विश्राम हेतू, एक शिला पर बैठे हुए थे, तभी एक स्थुरी की छाया को अपनी ओर बढ़ते हुए परम तपस्वी थे वो तो, महेश्वर द्वारा उन्हें अजर अमर्ता का वर्दान मिला था, जिन्होंने मेरे पती का वद किया उनके दर्शन हो गए, लाव तो उठाया परंतु मैंने तो शिरी राम की महानता भी देखी, परिस्त्री की छाया भी छुए ना उन्हें, एक पत्नी वरज्चो है, परिस्त्री को पाने के कुछ एष्टा की तो परिनाम सुरू बद किया श्री राम ने, मेरे पती का राम सकल गुण धाम को करती हूं वंदन में, ये मेरे अग्यान और क्रोध का परिनाम था, कैसा सोचा की किसी दूसरी इस्त्री से विवा किया हूं का शंका की मेले है, ये कैसा अपराध हो गया मुझसे, उनके प्रतिय से विचार, गोर बाप मुझसे हुआ है, कैसे छुटकरा मिलेगा मुनिंद्र, इसका प्राश्चिक कोई है क्या, ये शुब में कैसे सब, बेटी, आवेश में आकर कुछ उल्टा सोचना मानों का सोभाव है, इससे कौन बज़ पाया है, अब चुकि भूल, प्रभू के समक्ष सुईकार चुकी, तो मन में पश्चाताप नहीं होगा, सच में यही प्राश्चित है, बेटी, ये नहीं होगा, मन, बचन, कर्म से सीता अग्नी द्वारश्चित होगी, आवेश उचित नहीं, बेटी, चुकि इस बात से दुखी हो, तो मैंने भी एक उपाय सोचा है, मन शान्थ हो जाए और उसका प्राश्चित भी, लोकमाता जगदेश्वरी, श्री रलिता अम्बिका की पूजा का संकल्प करो, दन्नी हो गई में, गरुवर, बेटी, सावधानी है एक, निष्ठा से ये व्रत करना होगा तुमको, और ये पूजा कमल फूलों से, जिन में सौप अंखोणियां हो, रात और दिन बिना रुके करनी है, एक और नियम है, जिसे तुम नहीं भूला सकतीं, चुकि ये बहुत ही मुख्य है, इस व्रत में मुख्य बात है कि, इसके आरंब और समापती के बीच, किसी प्रकार का भी कोई विग्न उतुपन्न ना हो, कठिन परस्थिती में भी ये व्रत नहीं रुखने पाए बेटी, अवश्य गुरुदेव, मेरे स्वामी की यदि कृपात अथा, आपका आशिरवाद मिले तो, श्रत्ता भक्ती पूर्वक व्रत को बुरा करोंगी, ये श्रत पत्र कमल के फूल कहां से लाऊंगी, इस अरण्य में ये फूल मिले, ये असंभव सी बात है, चिंता छोड़ दो, माता, जानता हो फूल कहां मिलेंगे, सच में? हाँ, माता, आसपास के पहाडो, घाटियो, तलाबो, आदिका मुझे ग्यान है, ये कमल कहां पर मिलेंगे, उसका भी ग्यान है मुझे, ये फूल पवन वेक से, प्रात और संद्या समय आपके लिए लाता ही रहूंगा, ये बात तो सत्य है बीटी, बाल राजू शक्तिवान है, शन भर में कहीं से कहीं पहुंच सकता है ये बाल राजू, मा, मा, हमें भी बाल राजू के साथ भेजो ना, लवकुष, इस आश्वरम की, अपनी माता की, माता की, पूया की, सब की रक्षा करनी है, दानिया हुए हम, गुरुवर्ण, लवकुष, बाल राजू की, शक्तिवान। स्वर्ण सीता की मूर्ती के साथ अयोध्याधीश श्री राम चंद्रभी विराजकर अश्वमेध यग्यका निश्य सरूप आरंभ करते हैं एक्षवाको वंच की ध्वजा को अपने साथ लेकर प्रस्थान करने वाला यह अश्व अपनी च्छानुसार ध्वजा लेकर विहार करेगा और जहां पर भी जाएगा अयोध्या धीन होंगे सभी वो राज्य इन सभी राज्यों की रक्षा व उत्तर दाइत्व अयोध्या पति राम प्रभु के उपर होगा इस अश्व को यदि कोई भी रोकने का या बानने की चेश्टा करेगा तो उसे अयोध्या संग्राम के द्वारा पराजित भी होना पड़ेगा श्री राम चंदर प्रभु के अनुज ब्राता युवराज जो हो इस अश्री मारागनी श्रीमत सिम्हासनेश्वरी चृतत निकुंड संभुता देवकार्य समुझता उध्यत्भाणु सहस्राभा चतुर्भाहसमनुष अन्बिता रागस्वरूप पाशाध्या प्रोधा कारांपु सोज्वला मनो रूपेक्षु कोधंडा पंचतन मात्रसायका निजारुन प्रभापूर मच्चत ब्रह्मांड मंदला सुवासिम्यच्चन प्रीता सोहना सुधमानसा बिन्दुतर्पण संतुस्ष्टा पूर्वजात्रि पुर्याम्डिका दसे मुद्रा समाराज्यात्रि पुरास्री वसेंकरी मामा हमे भी कुछ प्रामा है? ज्ञान अगम्या ज्ञान अग्नेयस्वर्पिनी ज्योनी मुद्रा त्रिखंडेशी त्रिगुणा बात्रिगुणा ठीक है ठीक है और ये लेका रखो इसे कुछ और फल लगेंगे अरे ये जाओ लेकर आओ एह एह उरे उधर देखो क्या हुआ है हाँ बढ़ाई सुन्दर घोड़ा है raja maharaja hunska गोड़ा है ये अब उश्रम हो मुखक पहने हुए है ये तो घोड़ी है ये तो घोड़ा है घोड़ा भी नहीं और घोड़ी भी नहीं कुछ और ही है ये एह रोको लुका, लुका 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 टुर होशा बड़ा उद्दन्ड खोड़ा है ये तो इसे बांद देते है पेड़ से भल फूलो को रॉन्द ही डाला राजा को आनी दो, उसकी हम भर्चना करेंगे राजा होंगे वो, किन्तो आश्रम की दूरदशा क्यों? भाईया, देखो, घोड़े के मुक्य उपर कुछ लिखा हुआ है राजा का आदेश होगा ओहो, ये तो राजा का घोड़ा है भाई अयोध्या पति का, यानी राम प्रभू का घोड़ा है ये अश्व विहार करता हुआ जिस किसी राजय में पहुचेगा वो राजय अयोध्या के अधिन होगा इस प्रकार तो अधिनस्त होंगे हम सभी उनके भाई ये मानिय तो हमें नहीं होगा बल्वान है, वीर है और हम धनुर विद्या में निपोण भी है भाई भीत मत हो, यदी घोड़े को छोड़ने को बुलेंगे पर हम घोड़े को नहीं छोड़ने वाले कदापी नहीं छोड़ने वाले असो तो राम प्रभू के विरोध जाना आज्ञा ना मानना है ऐसा विरोध तो पाप होगा जानते हैं राम धर्म के आउतार है, रामायन में हमने पढ़ा भी है किन्तो अनुबव कुछ और होता है और पढ़ना कुछ और रावन भी तो साधो रूप में राक्षस होते हुए माता के पास पहुचा और माता ने उसे भद्र पुरुष समझा पर उसने क्या किया उनका आपरण उसे पापी नहीं तो किया हमें भी लगाता कि राम महांतम पुरुष है जाकर अयोध्या में पता चला कि वो कोई महांतम नहीं केवल बाते है निर्दई राम ने अपनी ही पत्नी को छोड़ दिया जो ये घोड़ा यहां बंदा रहा तो वो यहां आएंगे ही घोड़े को छुड़ाने तब स्वयम ही उनका रूप देख लेना समझ जाओगे यादी क्रोधित हो गये क्या भैभीत होंगे हम हम तो वीर हैं वीरों के वीर हैं हम लवकुष समान धरती पर दूसरा कोई वीर नहीं लवकुष समान धरती पर माता को पता चला तो माता को कोई न बोले माता को कोई न बोले वो तो क्रोधित होंगी ठीक है ठीक है तो वचन दो वचन लो प्रभू प्रभू इस ओर नहीं प्रभू अश्टे की ओधर है ठीक है लेकर आओनो उसे यह संभाव नहीं होगा प्रभू किसी ने उसे बांधा हुआ है यह अग्या शुको कौन मूर्ख है वो कोई मिला वहां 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 वीर तो कोई भी नहीं मिला अभी तक हाँ दो मुनिवालक वहां पर है अभी थो क्या उनसे से ननायक जी सिर्मान सुनो जाकर देखो कौन है वहां पर उन्हें डाटकर आश्ट को लेकर आओ तुरंट जो आज्या प्रभू यही है वो यग्याश्वर कौन है जस्रेव प्रभू प्रभू नक्षा कीजिए हम दोनों के रक्षा कीजिए प्रभू कौन है वो दुष्ट बालक जो चिपकरवार करते हो सहसी हो तो आजाओ सामने तो तुमने ही यज्याश्व को बांध कर रखा है हाँ हम नहीं बांधा है जानते भी हो यह जो आश्वर किसका है जगत के वीरों के वीर श्री राम चंदर भूपती महराज का हम है उन्हीं के छोटे भ्राता लक्षमन सुन लिया वंदन महराज क्या इनको पहचानते हो भाई यह वही तो है जिन्होंने वनमे रावन की प्यारी भगिनी के नाक और कानों को काटा था वही वीरों के वीर है इतना ही नहीं इनकी भावी तो इनके मा समान थी जब वो गर्भवती थी यही तो वो वीर है जो कि उन्हें अकेले इस दशा में बन में छोड़ गए थे यही है सचे ब्राता के भाई एक से ही है कोई अंतर नहीं है पहले तो वो राम चुकि पिता को वचन दिया था उसे निभाने बन गए और राजमुकुट त्याग दिया अब चुकि राजमुकुट बचाना था तो अपनी पत्नी को ही त्याग दिया वा बड़े महान है बालकों जाने तथा समझे बिना कटू शब्दों का प्रयोग ठीक नहीं क्रोध मुझ पर है तो मुझ पर ही निकालो किन्तो श्री राम की निंदा में नहीं सह सकूंगा अगनी साक्षी में एक बार पत्नी बनाकर उसी को त्याग दा तो हमें सहन होने वाला नहीं नहीं सहन होगा मुझ से यह प्रणा अगनों ने तो अब उगलनी शुरू की है पानी डाल का ठेंडा करा उसे यदि ये आव तुम लेंगे तो हम बर्शा करेंगे वरून शास्त्र द्वारा झाल ओनल दूल लुद के चुझ सेलिवव मैं लुड मैं ओनका भलिव मैं प्राइड swampा मों सब्स्कार्णा और यसैंन इांट आब हैंट ज ச 빠ईब हैंड़ करेंगे एलो वालु यहार खा Byamu झाल यह थायाँ झाल छ reiterate बसादाहर्या है हा चार मैंग। झाल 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 हम क्यों इस राम के भाई पर इतना समय गवा रहे हैं क्यों ना इसे लोरी सुना कर सुला दे अब ही तो स्वयम राम को ही पधारना पड़ेगा राम राम पुत्र क्या उन बालकों को दंडित करने राम स्वयम जाएगा राम का छोटा भाई जिन से हार चुका हो उन्हें दंडित करना हो तो इस राम के सिवा कौन है मा असंभव चूंकि संभव हो गया तो सामना करना पड़ेगा माता आशिरवाद दीजिए निश्चे ही विजेहो की पुत्र सब शुब होगा इश्वर साथ में है एढना है तो तो आपाति प्राइभ आपा नेंग एढनाव प्राइभ वह तो यहां रोट, दिया इस यह राराएभाई रापाइभाइभाई, ग्ताय वही होंगेवे उसमाद एढाति निश्चे झाल झाल स्वयम राम है आहा, बड़ी तेजस्वी है विश्वमूर्ति विश्ण प्रभु है चलो उन्हें प्रणाम करें चलो, ताकि फिर प्रश्ण पूछे जाए, लिये जाए उत्तर राम स्वयम है या दीविश्वर है ये नमस्कार भराबाण आयुश्मान भवर ये तिरस्कार भराबाण ये क्यों? आप हमारे यहां पधारे हो, इस हेतु नमस्कार बोला किन्तु अश्वा हम छोड़ देंगे वो असंभव है, ये तिरस्कार था वो मुनी कुमारों, क्या तुम आयोध्या में राम कथा सुनाने वहाँ आये थे, वही हो न? मैं जब जब तुम्हें देखता हूँ, मेरे मन में अज्यात प्रेम उमरता है, और उससे वो भर भी जाता है ये मत कहो महाप्रभू, ये बात मत कहो, आपका प्रेम तो हमें स्विकार नहीं प्रभू, अपने प्रेम में हमें ना बांधे बिंदी है पाहिमाम पाहिमाम ये क्यों जगतमाथा सीता की अधनी परिक्षया जो लेता है ऐसे चक्रवर्ती राम के प्रेम से भाय लगता है अपनी पत्नी को जिस समय वो गर्भवती थी किसी की द्वारा एक बन में यूही छोड़ देने वाले आप दयालू है आपका ये ब्रेब प्रेम रही तो क्यों करें स्विकार हम मुनी कुमारो सत्य क्या है उसका तो तनिक भी आभास नहीं है तुम्हें किन्तु मैं भी क्रोधित तो होने वाला नहीं तुम पर ये प्रतिभा, ये वीर्था, ये शौर, ये सब बता रहे हैं मुझे, कि तुम मुनी कुमार तो नहीं हो, हम कौन है वो नहीं बताएंगे, चिरन जी भीयों, ये बताओं कि माता पिता कौन है, आपका प्रजन तो युद्ध है, फिर ये प्रशन क्यों नहीं देंगे उत्तर, हमारे कुल का नाम क्यों जानना है, शान्ति पुत्रों शान्ति, हमें पुत्र ना बुलाया, बार बार पुत्रे बुला रहे हैं हमें, आप पिता तो नहीं है हमारे, अयोध्या पती के लिए, उसकी प्रजास संतान स्वरू भी है, ये अयोध्या नहीं महाराज, ये वन है, और आप पिता भी नहीं हो हमारे और राजा भी नहीं तुम दोनों सामान्य बालक तो नहीं हो क्या मेरी परिश्चा लेने उत्रे ब्रह्मा रुद्र हो ये पता है कि घोड़े की सुरक्षा है तो ब्रह्मा रुद्र दोनों ही नहीं चाहिए हमें दोनों सामान्य बालक पूर्ण रूप से सक्षम है यज्याश्व को छोड़ दो हम नहीं छोड़ने वाले जो छुड़ा सकते हो तो छुड़ा लो और ले भी जाओ अपने साथ शक्ती है यदी तो ऐसे भीखना मांगो जीती है ये धनों शुठाएं और बाण छोड़े स्त्री बालक वृद्ध जनों पर राम कभी बाण नहीं छोड़ता ऐसा क्यों? ताड़कावद भूल चुके ये वो स्त्री नहीं थी भाई सीता राम तुम जानकी राम तुम जगतपती राम तुम ये तो माया जाल है मैं समझ गया इसे काटना ही है तुम दोनों ना केवल शस्त्र विद्या में बलकि मंत्र शक्ती में भी प्रमीन और निपुण हो ये मैं जान गया हूँ और शक्तिशाली कितना है समक्ष खड़ा शत्रों उसका अनुमान होना अवश्यक है रावन कुमकर्ण जैसे राक्षस्व कवध जिसने किया वैसे तो तीनों लोकों में और कोई शक्ती नहीं ब्रमास्त्र से भी संगा रखे क्या तुम दोनों उस रामबान के विशय में नहीं जानते जै पराजय तो मानव के वश में नहीं होती इसे भूल गया इसे आपना भूले याद रखे याद रखे माते तुम यहां अचानक परकट कैसे हुए क्या बात है माते प्रलाय आने वाला है संग्राम पिता पुत्र का होने वाला है तुरंट चले माते माते पुजा पुण होने तक नहीं उठेंगी आप माता अशुब होगा माते प्रभु राम तथा लवकुष की बीच युद्ध हो रहा है आप ही उनको रोक पाएंगी शिखर चलिए माता ना जाएं रुक जाएं यदि पूजा अधूरी छोड़ती तो व्रत भांग हो जाएगा माता ऐसे तो देवी का अपमान होगा अशुब होगा अरिष्ट होगा इससे अधिक और अशुब क्या होगा इस और बच्ची है उधर मेरे स्वामी एक और राम बार इंदूस्री और राम का तेज़ए देवी कात्यानी सर्वमंगल जगत माता यह अपराद क्षमा करना माते देर मैं करें आप प्रभू और बच्चों के बीच यदि कुछ घटा श्री राम चंद्र प्रभू ए जगत रक्षक इसे बत्ती की घड़ी में रक्षा अपने वन्ष की आप ही कर सकते हैं प्राणों की रक्षा अपने पत्रों की करें प्रभू श्यान्ती की भीक्षा ना किवल मैं मांग रही हूँ अपे तो समस्त संसार मांग रहा है आपसे रक्षा करो क्रिपा करो ए राम प्रभू ए जगनाथ क्रिपा क्रिपा लाव कुश अंजाने में तुम्हारे हाँ तो गुरा नर्थ हो रहा है साह शस्त्र उठाने का पिता के विरुद मा ये हमारे पिता है सीता सीता प्रणेश्वरी मा ये अंजाने पिता कि शच पिता करो अग्रणेश्वरी पिता है क्या आप ही जान की माता हो, जीता माता हो. क्या आप ही मा, महालक्षमी हो. पिदाश्री, पिदाश्री, आप हमें शमा कर दीजिए. वर्षों के बाद मुझे सौभाग्य प्राप्थ हुआ है, कि मैं अपने गले, अपने पुत्रों को लगा रहा हूँ. यह उपाहर तुमने दिया सी था. धन्यों तुम. आज अज्यान और अहंकार्वश कैसा आप क्या आपका? यदि इस बाप की ख्षमा मिल जाये तो? कोई अप्राथ तुमसे नहीं हुआ, पर यह सिद्ध हुआ, कि पिता पुत्र समाल है, अन्तानंद महीं, और संतोश महीं हुआ. आओ. भावी प्रणाम, आज दर्शन कितने सभे पश्याद किये हैं? जानकी देवी, आज तुम्हारी पुजा और तपस्या सफल हो गई. मैं जब आपके आश्रम में आई थी, दुखी थी, परन्तो आपने अपनी पुत्री सम्मान मेरी रक्षा की, और आपने मेरे पुत्रों को शिक्षा प्रदान की वीर योद्धा बनाया. धन्या है, धन्या है, आपके आश्रवाते, मेरी पूजा सफल की और समस्तक कर्टवयभी पूर्ण की गुरुवर. ऐसा मत कहिए, अंत कर्टवयोग अभी हुआ नहीं, श्री राहम भाईया, अयोध्या अब लेकर जाएंगे, अपनी महरानी को. नहीं भाईया, आकांक्षा, आश्रा कुछ नहीं बच्ची, परमात्माने चो दिया वही प्रसाद बहुत है, भूदेवी की कोख में जन्म लिया मैंने, अरग वन्ष की वधु बनी, अरग नी परिक शादी, दोनों वन्ष का गौरो बढ़ाया और आप ही के, वन्ष च शीरा हमचंदर प्रभू मजया मता मजयाना लवकुष अब राम राज्य संभाले, हनुमान तो राम भाक्ती को समझ मित है समस्तर लोक में सुख और वैभाव हो खेप, भू माता, आश्रे इसम में आपने मुझे पुका रहा था, आज मैं पुका रही हूँ अब मैं आकर विश्राम करूंगी माँ यदी मैने वचन, कर्म से, धर्भदी रूपे, प्रभुषी रामचंदर की मन से, अपने आत्मा से जारात लागी है तो माता, भू मी माता, आज अपने आश्रे में मुझे इस्तमा लो जब माता है झाल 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 जाल वह वह नहीं। शीचशित स्थोसे लगार राम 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 जंदर शांत हो जाए शांत हो जाए जगन नात हो आप जगत रक्षक हो आप, आप आशांत नहों, कृपे आप शांत हो जाएं चर्भीं हो आप multiplied मेड्या स्अना नहों आप आप ए्टारा हो आप इंचे प्रुमा वा स्वेस्टा us एसज. च्क्रस्ट नारा नारा झावा तुजन्यूत नारा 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 गरास्त नारा थो ठसनारा ट्रुस्त नारा गर कड़ा दो परावं पतर्द भात्वा नारा था। कर दो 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 कर झाल झाल